स्वागत है अब सभी का Tech Steady ITI YouTube चनल पर तो यहां हम लोग बात करने वाले railway में apprenticeship में कुछ हो रहे हैं बदलाओ के उपर या कुछ जो बदलाओ के बारे में news आती रहती है उसके उपर जिसमें से एक सबसे बड़ी news है और जो होना भी चाहिए कि railway apprentice का जो stipend है वो 15,000 रुपए किया जाए इसके बारे में कई बार मांग की गई कई बार अभी तक मांग मानी नहीं गई है लेकिन अभी ये मुद्धा बड़े लेबल पे भी उठने लगा है कि railway जो apprenticeship कर रहे हैं बहुत सालों से उन्हों 6-8,000 रुपए के बीच में दिया जाता है और आज के टाइम में जिस तरह से महँगाई है कमरे लेकर रहना आना जाना और वहां रहकर अपने खाने पीने का अरेंजमेंट करना ये 6-8,000 में manage करना किसी भी candidate के लिए बहुत मुस्किल हो जाता है तो इसके बारे में ही बात हो रही थी railway के हर जोन में अगर आप बात करेंगे तो अभी जो apprenticeship में आपको stipend मिलता है वो लगबग 6,000 से 8,000 के बीच में vary करता रहता है कुछ जो private apprenticeship है उनमें आपका इस stipend अलग हो सकता है बट railway में किसी जोन में 6,000 किसी में 6,700 किसी में 7,700 तो किसी में 8,050 रुपए अलग-अलग trade wise one year and two years के according vary करता है बस इससे जादा कहीं नहीं आप देखेंगे बहुत सारे railway के जोन है अलग-अलग जोन में apprenticeship एक साल में 30,000 से उपर railway के apprenticeship आती है railway apprenticeship के बाद आपको बहुत सारे benefits भी मिलते हैं वो चाहे group D की job हो चाहे आपका आगे railway में कोई और permanent post आए तो वो हो तो इसी पे एक जो railway में है के apprenticeship में आप जोईन करेंगे तो आपको 15,000 मिलेगा तो अगर ऐसा है तो अभी ये 15,000 जो है इसका कोई भी official notice नहीं आया है किसी भी जोन से नहीं आया अगर बात की जाए तो तो अगर आप railway में अभी apprenticeship जोईन कर रहे हैं तो आपको जो पुराना guideline है उसी के recording जो जोन ने notification जारी किया होगा उसमें जो होगा उसी के basis पे आपको 15,000 मिलेगा जैसे ही कोई और news आती है railway के apprenticeship की 15,000 हुआ या नहीं हुआ तो railway की जो भी detail आती है apprenticeship आपको हम इस चैनल पे दे देते हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा और वीडियो को like करना मत क्योंकि इस पे आपको railway apprenticeship, ITI की jobs, साथी साथ ITI की study और ITI की update सारी कुछ सबकुछ time पे मिलती रहती है तो हम भी इसमें भी आप लोग भी twitter पे support कीजेगा हम भी twitter पे लिखेंगे अब जो railway apprenticeship है क्योंकि government job में भी सेबंथ पे आया सब कुछ आया और उसमें भी जो payment थी वो सब के बढ़ाये गए तो क्यों नहीं railway apprenticeship जो कर रहे हैं आप भी एक साल वहाँ पे आई जे पूरा labor की तरह आप काम करते हैं सीखते हैं काम को तो आपको भी at least इतना पैसा तो मिलना ही चाहिए क्योंकि आप तो एक दिन का अगर कोई daily basis दिक काम करता है तब भी उसको 300 से जादा रूपय एक दिन के 400 रूपय तक मिल जाते हैं तो आप तो railway में एक prestigious जो भी department है उसमें काम कर रहे हैं तो आपकी at least एक दिन की 500 रूपय से ज़्यादा income तो बननी चाहिए महीने की तो 15,000 रूपय कोई भी बड़ा amount नहीं है यह जरूर करना चाहिए and I hope जल्दी हो जाएगा में भी अगर अगला notification आता है अगर उसमें कुछ हैसा विचार बन पाता है तो सायद आने वाले time में जो भी notification और zone से आएंगे railway apprenticeship के उसमें आ सकता है कि जो आपका stipend है वो ना 15,000 तो अगर आपकी demand 15,000 हो सकता है government आपका 12,000 तक तो करी देगी तो at least आपकी एक साल apprenticeship में इसी भी जोन से आती भड़िये जरूर क्योंकि फायदा सबसे ज़्यादा मिलता है railway से apprenticeship करने के बाद ही अभी आपने देखा होगा वन थर्ड आपका जो apprenticeship में मार्क सोवो मिलेगा 20% आपको quota मिलेगा PET में आपको छूट मिलेगी बहुत सारी ऐसे benefits आपको railway देती जा रही हो तो में भी अगर ऐसे ही रहा तो आने वाले टाइम में GM पावर के तहट भी डारेक्ट apprenticeship को समायोजित करने की बास रंसद में उठ चुकी है उस पर भी हमने detail में वीडियो बना दिया है आपने जरूर देखा होगा चैनल पर नहीं देखा है चेकाउट करके देख लीजेगा ऐसी छोटी बड़ी अपडेट हम आपको सभी देते रहेंगे चैनल पर बने रहें चैनल पर मिलते हैं अगली वीडियो में थेंक्यू बेरे मच्च